Hello friends, welcome back to YB Biology Classes. आज हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ cleavage के बारे में कि जो cleavage है वो कितने टाइप्स के होंगे और किस बेसिस पे ये cleavage के टाइप हम डिसाइड करते हैं। कि जैसे पहला मैं बताऊं on the basis of pattern of arrangement of blastomere, कि जब cleavage हो रहा है उस ड्यूरिंग, जैसे एक cleavage फरो ने एक सेल को दो में डिवाइड किया तो जो अब दो नई सेल बनी है, जो ब्लास्टोमियर्स बनी है, उनकी अरेंजमेंट किस तरीके की है उसके बेसिस पे हम cleavage के फर्दर पांच टाइप बताएंगे। Radial cleavage, spiral cleavage, bilateral cleavage, biradial cleavage and rotational cleavage. ये जो cleavage वाला टॉपिक है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये नेट में भी इससे एक क्वेश्चन हर बार पूछा जाता है। Radial cleavage, spiral, bilateral, biradial और रोटेशनल, ये पांच तरीके के cleavage हैं on the basis of pattern of arrangement of blastomere. इन पांच के एग्जाम्पल है, मोस्टली इन्हीं एग्जाम्पल से क्वेश्चन आता है। जैसे कि अब के बार आया था कि मैमल्स के अंदर किस टाइप का cleavage प्रेजेंट है, जो ये अभी फैब 2022 में नेट हुआ था उस वाले एग्ज़ाम में रोटेशनल cleavage. तो ये सिंपल क्वेश्चन पूछा जाता है और हर बार आता ही है इससे, मोस्ट ऑफ the time आता है क्वेश्चन यहाँ से। तो जो रेडियल cleavage है वो स्पंज में प्रेजेंट है, सीलेंट्रेटा में और अकाइनोडर्मेटा में। Spiral cleavage Annelida and Mollusca में प्रेजेंट होगा। जो ये स्पाइरल cleavage है ये फर्दर दो टाइप का है कि जो ये स्पाइरल है इसका टर्न किस साइड में है। अगर स्पाइरल है उसका टर्न क्लॉकवाइज साइड में है तो डेक्स्ट्रल, अगर एंटी क्लॉकवाइज टर्न है तो सिनिस्ट्रल। जैसे याद करने के लिए डीसी, डेक्स्ट्रल क्लॉकवाइज, जो दूसरा बचा वो अपने आप सिनिस्ट्रल एंटी क्लॉकवाइज हो जाएगा। एक एक करके इनके बारे में हम बात करेंगे। उससे पहले बायलेटरल cleavage के एग्जाम्पल देख लेते हैं। फिशिस के अंदर एम्फीबियंस, रेप्टाइल्स, बर्ड्स और एग लेइंग मैमल्स। मतलब कहने की बात है कि जो मोस्ट ऑफ द वर्टिब्रेट में बायलेटरल cleavage मिलेगा, लेकिन जो प्लेसेंटल मैमल्स हैं उनके अंदर रोटेशनल cleavage मिलेगा। देखो ये सारे मोस्ट ऑफ द जो वर्टिब्रेट हैं वो एक जगह आ गए, जो कोडेट हैं वो एक जगह आ गए, सिर्फ एक प्लेसेंटल मैमल है जो अलग है और उसी से ही अब की बार क्वेश्चन आया है। बायरेडियल cleavage टीनोफोर्स में प्रेजेंट होगा और rotational in placental mammal and a few nematodes. एक एक करके इनके बारे में हम डिटेल में बात करने वाले हैं। रेडियल cleavage की अगर हम बात करें तो ये रेडियल cleavage कैसे होता है, first, second, third, fourth cleavage ये सारे बता रखे हैं कि फर्स्ट जो cleavage है उसके बाद जो सेकंड cleavage आता है, जैसे ये फर्स्ट cleavage है, इसके बाद जो सेकंड cleavage आएगा तो जो सेकंड cleavage है उस वो क्या करेगा कि फर्स्ट फरो के 90 डिग्री पे कट करेगा, जिसकी वजह से जो ब्लास्टोमियर बनेंगी वो एक दूसरे के ऊपर रेडियली टायर की फॉर्म में अरेंज होंगी। जैसे ये नीचे वाला टायर, ये ऊपर वाला टायर, नीचे वाले टायर के ऊपर इस तरीके से ऊपर एक और टायर ऑफ ब्लास्टोमियर अरेंज होगा रेडियल cleavage के अंदर। जैसे फर्स्ट cleavage है वो कैसा है, वर्टिकल है। दूसरा कैसा है, हॉरिजॉन्टल है। तीसरा फिर कैसा होगा कि वर्टिकल में क्या है कि स्ट्रेट से बिल्कुल बीच से पास होगा, थोड़ी सी जो लाइन है cleavage फरो वो साइड से पास होगी, इस साइड से पास होगी। उसके बाद जो फोर्थ है उसमें क्या होगा कि सेकंड तो कैसा था कि जो cleavage फरो थी वो बिल्कुल हॉरिजॉन्टल सेंट्रली पास हो रही थी, लेकिन अब जो फोर्थ वाली फरो है वो इस तरीके से थोड़ी सी साइड में पास ऑन होगी। तो इन cleavage की वजह से जो भी ब्लास्टोमियर बनी है, जो भी नई सेल बनी है, वो सारी क्या है कि एक दूसरे के ऊपर रेडियली अरेंज मिलेंगी, टायर्स बनाएंगी। ये टायर्स की फॉर्मेशन करती हैं एक दूसरे के ऊपर। जैसे यहाँ मैंने ये डायग्राम बना के भी दिखा रखा है छोटू सा, ये वाला, कि नीचे ये है लोअर टायर और ये दूसरे कलर में जो पिंक कलर में बना रखा है ये है अपर टायर ऑफ ब्लास्टोमियर्स। फिर हम स्पाइरल cleavage के बारे में बात करें। स्पाइरल cleavage में क्या होगा कि इसके अंदर जो माइटोटिक स्पिंडल है उसकी ओब्लिक पोजीशन मिलती है। जैसे ये डायग्राम बना के दिखा रखा है कि माइटोटिक स्पिंडल है वो इस तरीके से अरेंज ना होके इस डायरेक्शन में, ओब्लिक डायरेक्शन में अरेंज होंगे, जिसकी वजह से जो ब्लास्टोमियर बनेंगी, अब जो नई ब्लास्टोमियर बनेंगी वो अपर टायर, जो ऊपर वाला टायर है वो जस्ट नीचे वाले टायर के ऊपर प्रेजेंट नहीं होगा। जैसे हमने रेडियल में क्या देखा, ये लोअर टायर की ब्लास्टोमियर, ये अपर टायर की, ये लोअर की, ये अपर की। लेकिन यहाँ पर क्या होगा कि जो ये स्पेस बचा है ना, जैसे ये दो ब्लास्टोमियर है, इनके बीच में जो ये स्पेस बचा है, इस स्पेस के ऊपर आके अपर टायर की ब्लास्टोमियर अरेंज होंगी। तो जो अरेंजमेंट है वो कुछ इस तरीके से होगा कि जो बीच में जंक्शन वाला एरिया है इसके ऊपर अपर टायर की जो ब्लास्टोमियर है वो आके लाई करेगी। तो ये है स्पाइरल cleavage. मेनली इसमें हमें माइटोटिक स्पिंडल का याद रखना है कि और किस तरीके से जो ब्लास्टोमियर की अपर टायर है, लोअर टायर है, वो अरेंज हुई है। बाइलेटरल cleavage की जो माइटोटिक स्पिंडल है और जो cleavage प्लेन है वो एक दूसरे के साइड में मीडियन प्लेन ऑफ एम्ब्रियो पे प्रेजेंट होंगे, एक दूसरे के साइड में। जैसे ये है मीडियन प्लेन, इस मीडियन के प्लेन के एक साइड में माइटोटिक स्पिंडल है और एक साइड में क्या है, cleavage प्लेन है। तो जो माइटोटिक स्पिंडल है और जो क्लीवेन, cleavage प्लेन है वो सिमिलरली मीडियन प्लेन के दोनों साइड में अरेंज होंगे। बाईरेडियल में हम क्या बताएँ कि जो फर्स्ट थ्री डिवीज़न है कि भाई, अ, बाईरेडियल में क्या होगा कि जो पहले तीन cleavage है, पहले जो तीन डिवीज़न है वो राइट एंगल पे नहीं होंगे। जैसे पहले तो हम क्या बात करते हैं कि पहला cleavage और दूसरा इसके राइट एंगल पे, लेकिन यहाँ क्या होगा कि फर्स्ट cleavage हो गया लेकिन दूसरा राइट एंगल पे ना होके राइट एंगल से भाई अक्यूट एंगल बना ले, ओब्लिक एंगल बना ले, या तो 90 डिग्री से ज़्यादा बनाएगा या 90 डिग्री से कम बनाएगा। जैसे यहाँ पर कम बना रहा है तो इधर ज़्यादा बनाएगा। इस तरीके से ये एक दूसरे जो सक्सेसिव प्लेन्स हैं वो सक्सेसिव प्लेन एक दूसरे से 90 डिग्री का एंगल नहीं बनाते, लाइक this, जैसा हमने रेडियल में पढ़ा था। रोटेशनल cleavage में क्या है कि आफ्टर फर्स्ट डिवीज़न, इसे ध्यान से सुनना, मैमल्स में होता है कि फर्स्ट डिवीज़न के बाद में, जैसे ये फर्स्ट डिवीज़न हुआ, अ, दो ब्लास्टोमियर बनी, तो जो दो ब्लास्टोमियर हैं जब उनमें सेकंड डिवीज़न चलेगा तो इनमें दोनों में से एक क्या कर जाएगी, रोटेट कर जाएगी बाई 90 डिग्री। जब ये रोटेट करेगी 90 डिग्री से विद रिस्पेक्ट टू अदर, जैसे फर्स्ट वाले की ये अरेंजमेंट थी तो दूसरी वाले की, अ, अरेंजमेंट इससे 90 डिग्री डिफरेंट होगी। अब जो सेकंड cleavage चलेगा वो दोनों ब्लास्टोमियर्स में डिफरेंट चलेगा कि जो फर्स्ट ब्लास्टोमियर है इन दोनों में से कोई भी एक लगा लो कि एक में चलेगा इक्विटोरियल और दूसरे में क्या चलेगा मेरिडियोनल। तो जो, अ, दो ब्लास्टोमियर ब-, बनी है उन दोनों ब्लास्टोमियर में जो cleavage का प्लेन है वो अलग है, एक में इक्विटोरियल है और दूसरे में मेरिडियोनल है। अलग-अलग तरीके के दोनों के अंदर प्लेन चलेंगे, cleavage प्लेन। तो ये है रोटेशनल कि फर्स्ट डिवीज़न के बाद जो दो फर्स्ट, अ, ब्लास्टोमियर बनी है वो उनमें से एक ब्लास्टोमियर है वो दूसरे के रिस्पेक्ट में 90 डिग्री पे रोटेट हो जाएगी और फिर अगला जो cleavage चलेगा वो दोनों के अंदर अलग-अलग तरीके का चलेगा।
तो ये तो बात हमने की किसके बेसिस पे पांच type, on the basis of pattern of arrangement of blastomere. अब हम cleavage के टाइप देखते हैं on the basis of influence of yolk. एक चीज़ याद रखना कि cleavage की जो फरो है वो योक के अंदर कम स्पीड से चलेगी, कम वो कट कर पाएगी ब्लास्टोमियर को, लेकिन जहाँ साइटोप्लाज्म वाला एरिया है वहाँ पर cleavage फरो अच्छे से कट करेगी ब्लास्टोमियर को। Amount and pattern of distribution of yolk in egg cytoplasm affect the process of cleavage by following way, कि कितनी अमाउंट में योक प्रेजेंट है और किस पैटर्न से उसका डिस्ट्रीब्यूशन है। जैसे कि भाई लो अमाउंट में है, मॉडरेट अमाउंट में है, हाई अमाउंट में है, उसका डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है कि पूरे एग के साइटोप्लाज्म में इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड है या फिर किसी एक पर्टिकुलर एरिया पे जमा हुआ है ये योक। तो कितनी अमाउंट है और क्या पैटर्न है उसके डिस्ट्रीब्यूशन का एग के साइटोप्लाज्म में, वो cleavage की प्रोसेस को अफेक्ट करेगा। फर्स्ट हम देखें कि yolk retard and interfere with the process of cleavage, कि जो योक है वो cleavage की प्रोसेस को धीरे कर देगा और उसके साथ इंटरफेयर करेगा और cleavage की प्रोसेस को अच्छे से होने नहीं देता। जो योक है वो एक इनर्ट पार्ट है, नॉन लिविंग पार्ट है और ये पैसिवली डॉटर सेल की ब्लास्टोमियर, जो ब्लास्टोमियर है डॉटर ब्लास्टोमियर, उसके अंदर डिस्ट्रीब्यूटेड मिलेगा। जब माइटोसिस होगी तो माइटोसिस में क्या होता है भाई, ये cleavage क्या है, repeated mitotic series of repeated mitotic division है। जब माइटोसिस होती है तो माइटोसिस के ड्यूरिंग बहुत सारे सेल कंपोनेंट है, जैसे कि क्रोमोसोम है, साइटोप्लाज्म है, साइटोप्लाज्म के अंदर स्पिंडल बनते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया है, सरफेस लेयर ऑफ साइटोप्लाज्म है। तो ये सारी चीज़ें इनकी मूवमेंट होती है, इधर से उधर इनकी मूवमेंट होगी। तो जो cleavage है वो ऐसे एरिया में ज़्यादा होगा जहाँ ज़्यादा साइटोप्लाज्म है एज़ कंपेयर टू ऐसे एरिया जहाँ पर साइटोप्लाज्म कम है। कि ऐसा साइटोप्लाज्म जहाँ पर योक भरा हुआ है और एक ऐसा साइटोप्लाज्म जहाँ पर योक कम है, तो जहाँ योक कम है उस साइटोप्लाज्म के अंदर cleavage की जो रेट है वो ज़्यादा होगी एज़ कंपेयर टू ऐसा साइटोप्लाज्म जिसके अंदर योक की अमाउंट ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि जहाँ योक ज़्यादा होगा वहाँ पर माइटोसिस के ड्यूरिंग जो ये वेरियस ऑर्गेनली वेरियस कंपोनेंट्स हैं इनकी मूवमेंट स्लो डाउन हो जाएगी और माइटोसिस में तो इनकी मूवमेंट होनी चाहिए। इसीलिए जहाँ पर योक प्रेजेंट है वहाँ पर इनकी मूवमेंट स्लो डाउन होने की वजह से जो माइटोसिस की रेट है, जो cleavage की रेट है, वो भी स्लो डाउन हो जाएगी। दूसरा, due to amount of yolk.
increase, amount of cytoplasm gradually decrease, और जो पोजीशन ऑफ न्यूक्लियस है वो भी अफेक्ट होगी कि भाई किसी एक साइटोप्लाज्म एग के अंदर अगर योक की अमाउंट ज़्यादा है तो ऑब्वियसली साइटोप्लाज्म धीरे धीरे क्या होगा, डिक्रीज़ होता जाएगा और वो जाके एक कोने में रह जाएगा। पोजीशन ऑफ न्यूक्लियस भी अफेक्ट होगी, भाई जहाँ जो न्यूक्लियस है वो सेंट्रली प्लेस्ड होना चाहिए, अब वो इसेंट्रिक पोजीशन में आ जाएगा, सेंटर से दूसरी जगह आ जाएगा। जैसे हम बात करें टीलोलेसाइथल एग की, तो न्यूक्लियस है वो शिफ्ट हो जाता है एक पोल की ओर, कि वो सेंटर में ना होके एक पोल की ओर शिफ्ट हो गया। तो जो cleavage है वो कैसी होगी, उसकी वजह से अनइक्वल साइज्ड की ब्लास्टोमियर बनेंगी। कैसे कि भाई क्या है ये, इधर इस साइड में साइटोप्लाज्म बचा हुआ है और ये सारा योक है और यहाँ पर न्यूक्लियस है। तो अब जो ब्लास्टोमियर बनेंगी वो एक छोटी बनेगी, एक बड़ी बनेगी, एक माइक्रोमियर एक मैक्रोमियर। क्यों? क्योंकि जिस एरिया में साइटोप्लाज्म है वहाँ से cleavage फरो जल्दी से पास होगी और जिस एरिया में साइटोप्लाज्म कम है, योक ज़्यादा है, उस एरिया से cleavage फरो धीरे से पास होगी, स्लो रेट से पास होगी। तो इस तरीके से दो सेल बनेंगी, एक छोटी बनेगी और एक बड़ी बनेगी। जैसे एग्जाम्पल हम लें तो एसीपेंसर है, एमिया है, ये दोनों बोनी फिश के एग्जाम्पल है। एमिया के अंदर जो cleavage फरो है वो एनिमल पोल पे स्टार्ट होती है, लेकिन कभी भी वेजिटल पोल पे नहीं पहुंचती। वो जो वेजिटल पोल है वो हमेशा अनक्लीव्ड रह जाएगा। इसलिए जो यहाँ पर cleavage का टाइप है वो है मीरोब्लास्टिक। मीरो का मतलब होता है पार्शियल, कि जो ये एग है इसके अंदर यहाँ पर जैसे योक भरा हुआ है तो इस योक की प्रेजेंस की वजह से जो cleavage फरो है वो यहाँ पे आके ही रुक गई है, वो आगे नहीं बढ़ पा रही है। तो अब जो ब्लास्टोमियर बनेंगी वो अनइक्वल टाइप की ब्लास्टोमियर बनेंगी और एक दूसरे से अटैच रहेंगी, और यहाँ पर जो cleavage है वो मीरोब्लास्टिक cleavage है। फिर हम योक योक के डिस्ट्रीब्यूशन और योक की अमाउंट के बेसिस पे cleavage के टाइप की बात करें तो दो टाइप का cleavage चलता है। एक तो होलोब्लास्टिक जिसे हम बोलते हैं टोटल cleavage, एक होता है मीरोब्लास्टिक जिसे हम बोलते हैं partial cleavage. Holo meaning total, mero meaning blast. Holoblastic और जो मीरोब्लास्टिक है वो फर्दर दो दो टाइप के हैं। होलोब्लास्टिक या टोटल cleavage, इक्वल होलोब्लास्टिक और अनइक्वल होलोब्लास्टिक की जो सेल है वो दो में डिवाइड तो होंगी, लेकिन दो कंडीशन है कि जो ये सेल है वो इक्वली टू सेल में डिवाइड हो, और दूसरी कंडीशन क्या है कि अनइक्वल टू सेल में डिवाइड हो, लेकिन बनेंगी दो अलग अलग सेल ही। और मीरोब्लास्टिक पार्शियल cleavage में क्या है कि डिस्कोइडल cleavage हो सकता है और सुपरफिशियल cleavage हो सकता है। यहाँ पर जो दो सेल बनेंगी वो एक दूसरे से।
सेपरेट नहीं होती। होलोब्लास्टिक cleavage में क्या है कि complete division of zygote and blastomere, complete division होता है सेल का, और जो नंबर ऑफ ब्लास्टोमियर बनेंगी वो हर एक cleavage पे डबल होती जाएंगी। माइक्रोलेसाइथल एग जहाँ पर योक की अमाउंट कम है, आइसोलेसाइथल जहाँ पर योक की जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो इक्वली पूरे साइटोप्लाज्म में डिस्ट्रीब्यूटेड है, और स्लाइटली टीलोलेसाइथल एग जहाँ पर, टीलोलेसाइथल एग जहाँ पर योक की अमाउंट कम है उनके अंदर होलोब्लास्टिक cleavage देखने को मिलेगा। इक्वल होलोब्लास्टिक, इक्वल होलोब्लास्टिक मिलता है माइक्रोलेसाइथल और आइसोलेसाइथल की योक की अमाउंट कम है और वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड है। ऐसे एग के अंदर होलोब्लास्टिक cleavage इक्वल होलोब्लास्टिक देखने को मिलता है, जैसे कि प्लेसेंटल मैमल्स में। ये इंपॉर्टेंट है कि भाई प्लेसेंटल मैमल्स में, क्योंकि हमें योक की ज़रूरत है ही नहीं। मार्सुपियल्स के अंदर, अकाइनोडर्म्स के अंदर, सीलेंट्रेटा के अंदर और हर्डमानिया के अंदर। ये एग्जाम्पल याद रखें, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Mitotic spindle lie at centre of zygote and blastomere की जो माइटोटिक स्पिंडल है वो क्या करेगा कि इस तरीके से बिल्कुल सेंटर में लाई करेगा, इसलिए जो डॉटर सेल बनेंगी वो हमेशा इक्वल साइज़ की ही बनेंगी। जो सेल का साइज़ है वो कौन डिसाइड करता है कि जो स्पिंडल फाइबर है उसकी पोजीशन डिसाइड करती है कि सेल इक्वल बनेंगी, इक्वल डॉटर सेल में डिवाइड होंगी या फिर वो अनइक्वल डॉटर सेल में डिवाइड होंगी। अनइक्वल होलोब्लास्टिक किसके अंदर मॉडरेटली मतलब ठीक ठाक अमाउंट में, या फिर मीजोलेसाइथल यानी कि मॉडरेट अमाउंट ऑफ योक जहाँ पर प्रेजेंट होगा, और टीलोलेसाइथल एग होगा जहाँ पर योक है वो वेजाइटल पोल में एक्यूमुलेटेड है। तो दो साइज़ की ब्लास्टोमियर बनेंगी, बड़ी और छोटी, मैक्रोमियर और माइक्रोमियर। ये मैक्रोमियर बनती है वेजाइटल पोल की ओर और माइक्रोमियर बनती है एनिमल पोल की ओर। योक मूव करता है माइटोटिक स्पिंडल को किसकी ओर, एनिमल हाफ की ओर, क्योंकि योक के अंदर तो जो माइटोटिक स्पिंडल फाइबर है उनकी अरेंजमेंट हो नहीं पाती, तो जहाँ पर योक प्रेजेंट है वहाँ पर तो माइटोटिक स्पिंडल फाइबर अरेंज नहीं होगा, तो ये माइटोटिक स्पिंडल फाइबर को मूव कर देगा साइटोप्लाज्मिक एरिया की ओर। जैसे फिशिस के अंदर और एम्फीबियंस के अंदर क्या होता है, अनइक्वल होलोब्लास्टिक cleavage चलेगा। जब सेकंड cleavage चलता है तो जो cleavage फरो है first pass through larger blastomere and later in smaller blastomere, कि जब फर्स्ट cleavage के बाद क्या हुआ, कि भाई दो, एक छोटी और एक बड़ी ब्लास्टोमियर बन गई। तो अब जो नेक्स्ट cleavage फरो चलेगी वो पहले बड़ी ब्लास्टोमियर से फिर छोटी ब्लास्टोमियर से, इस तरीके से नेक्स्ट डिवीज़न होगा। ह्यूमन एग की अगर हम बात करें तो ह्यूमन एग कैसा है, आइसोलेसाइथल है और माइक्रो की बहुत कम अमाउंट में योक है और वो पूरे साइटोप्लाज्म के अंदर इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड है। जो ह्यूमन एग है उसमें होलोब्लास्टिक अन अनइक्वल cleavage चलेगा। क्यों? एसिंक्रोनस cleavage, एसिंक्रोनस कंडीशन की वजह से फ्रॉम वेरी बिगनिंग की स्टार्टिंग से यहाँ asynchronous cleavage holoblastic unequal cleavage है। पार्शियल मीरोब्लास्टिक cleavage की अगर हम बात करें, देखो मोस्ट ऑफ एग्जांपल में जहाँ आइसोलेसाइथल एग है वहाँ पर इक्वल cleavage चलता है। ह्यूमन बीइंग, ह्यूमन के एग की मैंने बात क्यों की, क्योंकि यहाँ पर होलोब्लास्टिक अनइक्वल cleavage है आइसोलेसाइथल एग होने के बावजूद भी। पार्शियल और मीरोब्लास्टिक cleavage की बात करें तो इनकम्प्लीट cleavage होगा किसके अंदर, कैसे एग के अंदर, सेंट्रल लेसाइथल एग के अंदर, मतलब जहाँ पर जो योक है वो सेंटर में डिस्ट्रीब्यूटेड है, और मैक्रोलेसाइथल मतलब जहाँ पर हाईली टीलोलेसाइथल ज़्यादा अमाउंट में योक एक साइड में most of times vegetal pole की साइड में प्रेजेंट है। Cleavage occur in small amount of active cytoplasm of animal pole की जो साइटोप्लाज्म है वो सिर्फ एनिमल पोल की ओर आ गया है, बाकी सारे में वेजाइटल पोल की ओर सेंटर में ये सारा क्या है, ये योक भरा हुआ है। तो जो योक का पोर्शन है वो तो अनअफेक्टेड रहेगा cleavage से, सिर्फ cleavage कहाँ होगा, इस वाले एरिया में जहाँ पर एक्टिव साइटोप्लाज्म प्रेजेंट है उस वाले एरिया के अंदर cleavage चलेगा। दो टाइप के बताए थे, डिस्कोइडल और सुपरफिशियल cleavage. डिस्कोइडल cleavage की बात करें, cleavage furrow remains restricted to disc shape active cytoplasm की एनिमल पोल की ओर जो इस तरीके से डिस्क शेप का साइटोप्लाज्म है सिर्फ इसके अंदर डिस्कोइडल cleavage चलेगा। ये मैक्रोलेसाइथल जहाँ पर बहुत ज़्यादा अमाउंट में योक है और टीलोलेसाइथल, हाईली टीलोलेसाइथल एग के अंदर ऐसा होता है। इस वाली डिस्क को हम क्या बोलते हैं, ब्लास्टो डिस्क। यहाँ पर एक्टिव साइटोप्लाज्म है, एनिमल पोल की ओर हम बात कर रहे हैं, तो सिर्फ इसी के अंदर cleavage चलता है, जो बाकी योकी एरिया है वेजाइटल पोल की ओर वहाँ पर कोई भी cleavage नहीं चलता। जैसे इलेस्मोब्रैंक्स में जो कार्टिलेजिनस फिशेस हैं, रेप्टाइल्स में, बर्ड्स में, मोनोट्रीम में, मैमल्स में, इनके अंदर डिस्कोइडल cleavage चलेगा। सुपरफिशियल cleavage की बात करें किसके अंदर, इंसेक्ट्स के अंदर जो सेंट्रोलेसाइथल एग है, सेंट्रोलेसाइथल एग मतलब जिसके अंदर जो साइटोप्लाज्म है वो साइड वाले एरिया में इस साइड में साइटोप्लाज्म मिलेगा और सेंटर में योक है। Centro mini centre lecithal mini yolk की योक सेंटर वाले एरिया में प्रेजेंट है। तो जो cleavage है वो सिर्फ साइटोप्लाज्म में ही होगा और साइटोप्लाज्म कहाँ है, इसका पेरीफेरी की ओर प्रेजेंट है। इसमें क्या होगा कि cleavage होने की वजह से बहुत सारे अमाउंट में न्यूक्लियस बनेंगे, पहले न्यूक्लियस बनेंगे, बाद में उनके चारों ओर साइटोप्लाज्म इकट्ठा होके सेलुलर फॉर्म आएगी। तो पहले बहुत सारे न्यूक्लियस बनेंगे और जो न्यूक्लियस है वो ट्रांसफ़र होंगे साइटोप्लाज्मिक पेरीप्लाज्म की ओर की अंदर जो योक है इसमें एनर्जिड्स बने। योक की एनर्जिड्स कहाँ जाते हैं, योक की एनर्जिड्स ट्रांसफ़र होते हैं साइटोप्लाज्मिक पेरिफेरल साइटोप्लाज्म की ओर और, और फिर डिवीज़न होगा तो सिंसीटियम की फॉर्मेशन होगी, मल्टी न्यूक्लिएटेड साइटोप्लाज्म की फॉर्मेशन होगी, जो बाद में अपने जो न्यूक्लियस अपने चारों ओर साइटोप्लाज्म लेके अपनी एक सिंगल सेल सिंगल लेयर की फॉर्मेशन करके अपना एक अलग अलग सेल बनाएगा और वो सेलुलर बनेगा। न्यूक्लियर कंडीशन से सेलुलर कंडीशन आएगी और उसे हम क्या बोलते हैं, जो सेलुलर कंडीशन बनेगी इस तरीके की उसे हम बोलते हैं ब्लास्टोडर्म। डर्म मतलब लेयर। फिर हम बात करते हैं रेट ऑफ cleavage की। तो जो रेट ऑफ cleavage है वो न्यूक्लियस डिसाइड नहीं करता, वो डिसाइड करता है साइटोप्लाज्म की साइटोप्लाज्म कैसा है। और जो रेट ऑफ cleavage है वो स्पीसीज टू स्पीसीज वेरी करती है और rate of cleavage inversely proportional है इंटरफेज के, मतलब इंटरफेज ज़्यादा होगा तो रेट ऑफ cleavage कम होगा, इंटरफेज कम होगा तो रेट ऑफ cleavage ज़्यादा होगा। जैसे एक कुछ डाटा दे रख दे रखे एग्जांपल गोल्ड फिश के केस में 20 मिनट का इंटरफेज है, फ्रॉग के केस में एक घंटे का, माउस के केस में 10 से 12 घंटे का। तो यहाँ पर रेट सबसे ज़्यादा, यहाँ पर कम है इंटरफेस तो रेट सबसे ज़्यादा मिलेगी, यहाँ पर ठीक ठाक है तो रेट ऑफ cleavage भी ठीक ठाक मिलेगा। यहाँ पर सबसे ज़्यादा टाइम का इंटरफेस है तो यहाँ पर रेट ऑफ cleavage भी कम मिलेगी। जो रेट है वो रैपिड होगी इन सिंक्रोनस कंडीशन में, जैसे अर्ली डेवलपमेंट के during, late part of development में एसिंक्रोनस आ जाएगी और रेट क्या हो जाएगी, स्लो हो जाएगी। रेट को कौन कौन अफेक्ट करता है, टेम्परेचर, ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन और सी ओ टू की कंसंट्रेशन। तो जो रेट ऑफ cleavage है वो मेनली साइटोप्लाज्म से डिटरमाइन होती है और साइटोप्लाज्म में भी कौन डिटरमाइन करता है, योक। अगर योक ज़्यादा है तो रेट ऑफ cleavage स्लो होगी, योक कम है तो रेट ऑफ cleavage फास्ट होगी। न्यूक्लियस नहीं डिसाइड करता रेट ऑफ cleavage को, और जो रेट ऑफ cleavage है वो एक स्पीसीज से दूसरी स्पीसीज में अलग चलती है। टेम्परेचर, सी ओ टू की कंसंट्रेशन, ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन इसे अफेक्ट करेंगे। तो ये मेनली cleavage के बारे में है। अभी ये cleavage का टॉपिक पूरा नहीं हुआ है, इस पे कम से कम दो से तीन वीडियो और लगेंगी। तो ये cleavage का टॉपिक है, थोड़ा सा बड़ा है लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट और इजी टॉपिक है। डेल बायो में यहाँ से एक क्वेश्चन पक्का ही पूछा जाता है cleavage के ऊपर, और ये इतना ही, अ, बीएससी के लिए इनफ है, एमएससी के लिए और नेट लेवल के लिए जो अभी मैं पढ़ा रही हूँ, जो, अ, ये नोट्स हैं, ये हर एक लेवल के लिए इनफ नोट्स हैं। I hope आपको समझ आया होगा। Thank you for watching my videos.